नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. दोस्तों, आज मैं आपको तुलसी से जुड़े हुए कुछ बहुत ही चमत्कारी उपाय बताने जा रहा हूं। इन उपायों में से कोई भी आप करेंगे तो आपको आपके जीवन में उसका शुभ परिणाम अवश्य मिलेगा और जीवन में किसी भी तरह के दुख, कम, कष्ट और समस्या की स्थिति होगी उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। तो क्या है ये उपाय, आइए जानते हैं। अपने कामों की सफलता सुनिश्चित करने के लिए किसी भी मंदिर से तुलसी के पौधे की जड़ को निमंत्रण देकर के अपने घर पर लेकर के आए और उसे गंगा जल मिले हुए जल से, पानी से धो करके उचित स्थान पर रख करके उनका पूजन करें। इसके बाद पूजन कर लेने के बाद इस जड़ को पीले कपड़े में लपेट करके अपने दाहिने हाथ में आप धारण कर लें, भुजा में आप धारण कर लें। ऐसा करने से आपको अपने कामों में बहुत अच्छे से सफलता मिलती है, साथ ही साथ धन संबंधी परेशानियों में भी जातक को राहत मिलने लग जाती है। कितनी भी आर्थिक स्थिति आपकी विषम हो, आपकी सफलता के और धन आगमन के रास्ते आपके लिए बनने लग जाते हैं। भगवान विष्णु की पूजा में तुलसी की पत्तियों का बहुत विशेष महत्व है। कहते हैं कि अगर आपके पास भगवान को चढ़ाने के लिए कोई भोग नहीं है तो केवल एक तुलसी का पत्ता चढ़ा करके आप उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। वैसे तो प्रत्येक देवी देवताओं की पूजा में तुलसी दल का उपयोग किया जाता है, लेकिन भगवान शंकर और गणेश जी की पूजा में तुलसी दल का प्रयोग करना वर्जित बताया गया है। अगर आपके बच्चे को किसी की नजर लग गई है तो दूसरों की बुरी नजर से अपने बच्चे को बचाने के लिए तुलसी के सात पत्ते और सात काली मिर्च के दाने मुट्ठी में लेकर के बच्चे के सिर से पैर तक सात बार उतार लीजिए, उसको क्लॉकवाइज आप उतार लें और घर के पीछे की तरफ उसको ले जा करके रख दें। वापस आकर के तलवों को किसी कपड़े से सात बार जो है झाड़ दें। ऐसा करने से कितनी भी बुरी नजर होगी वो तुरंत जो है उतर जाती है और कुछ ही घंटों में आप देखेंगे कि आपका बच्चा पुनः सामान्य होकर के, नॉर्मल होकर के खेलने कूदने लग गया। वास्तु दोषों को दूर करने में भी तुलसी बहुत उपयोगी मानी जाती है। तुलसी के पौधों को अगर घर में सही दिशा में लगाया जाए तो वास्तु दोष अपने आप ही दूर हो जाते हैं। तुलसी के पौधे को आप घर के उत्तर पूर्व या पूर्व या उत्तर की दिशा में आप लगा सकते हैं। इससे वास्तु दोष दूर होने के साथ साथ घर के सदस्यों के बीच आपसी सामंजस्य और प्रेम जो है सदैव बना रहता है। वास्तु दोष को दूर करने के अलावा तुलसी में कई ऐसे गुण होते हैं जो बड़ी-बड़ी बीमारियों को दूर करने में मददगार सिद्ध होते हैं। हृदय रोग, सर्दी जुकाम और सांस संबंधी रोगों, खासतौर पे दमा, खून की कमी जैसे रोगों के अलावा स्मरण शक्ति बढ़ाने में भी तुलसी का इस्तेमाल किया जाता है। शास्त्रों के अनुसार कुछ खास दिनों में तुलसी की पत्तियां नहीं तोड़ी जानी चाहिए। वो खास दिन कौन से हैं, बहुत ध्यान से सुनिए। एकादशी, रविवार और सूर्य और चंद्र ग्रहण का दिन जो है, इन दिनों में तुलसी के पत्ते आपको नहीं तोड़ने होते हैं। जिनको एकादशी की पूजा करनी है, जिनको रविवार को कोई विशेष कथा वगैरह सत्यनारायण भगवान कथा करनी है, तो एक दिन पहले तोड़ करके आपको रख लेना चाहिए। इनके अलावा किसी भी दिन रात के समय में सूर्य छिपने के बाद तुलसी को स्पर्श नहीं करना चाहिए और पत्ते तोड़ने नहीं चाहिए।
अगर आपकी कन्या के विवाह में विलंब हो रहा है तो उसके लिए एक सुयोग्य वर अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो अपनी कन्या से कहिए कि वह रोज तुलसी के पौधे में एक लोटा जल चढ़ाए और 21 दिन तक तुलसी का पत्ता मंदिर में भगवान विष्णु को समर्पित करे। जल्दी ही अच्छा सुयोग्य वर प्राप्ति के योग बनने लग जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका होने वाला जीवन साथी आपके हर अच्छे काम में आपके साथ रहे तो उसके लिए आपको रोज माता पार्वती के सामने देसी घी का दीपक जला करके तुलसी के 108 मनकों की माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 5 माला जाप करना चाहिए। इससे बहुत अच्छा लाभ जातक को प्राप्त होता है। अपने दाम्पत्य जीवन में प्रेम रस बनाए रखने के लिए लगातार 11 बृहस्पतिवार तक तुलसी के पौधे में कच्चा दूध जो है, तुलसी के पौधे में कच्चे दूध का अर्घ देना चाहिए और कच्चे सूत का धागा 2 बार लपेट करके संध्या के समय में दूध और चावल की खीर बना करके आपको उनका भोग तुलसी देवी को समर्पित करके पति पत्नी को यह प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में प्रेम हमेशा के लिए बना रहेगा। शास्त्रों के अनुसार तुलसी के पौधे में देवी देवताओं का वास माना गया है। इनकी जड़ में सभी तीर्थ, मध्य भाग में यानी तने में सभी देवी देवताओं का निवास होता है <clears throat> और इनकी ऊपर की शाखाओं में 4 वेदों का स्थान शास्त्रों में माना गया है। अर्थात तुलसी की नित्य रूप से पूजा आराधना करने से सभी तीर्थों का पुण्य, सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद और वेदों का ज्ञान जातक को प्राप्त होता है। अगर आपके घर में पैसे की तंगी सदैव बनी रहती है और घर की जमा पूंजी धीरे धीरे करके खत्म हो रही है तो आज ही के दिन से आरंभ करके घर में तुलसी के 2 पौधे लाएं और उन्हें अपने घर के अंदर मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ आपको स्थापित कर देना चाहिए। इन तुलसी के पौधों में रोज सुबह शाम आपको जल देना है और संध्या के समय देसी घी का दीपक लगाना है। आपके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहेगी और आपकी आर्थिक तंगी जो है वो जल्दी ही दूर होने लग जाएगी। साथ ही घर में सकारात्मक, सकारात्मक ऊर्जा का संचार भी शुरू हो जाएगा। यदि किसी व्यक्ति का कारोबार ठप हो गया हो, कारोबार ठीक से चल ना रहा हो, बिजनेस में बहुत तरह की परेशानी बार बार आ रही हो, तो प्रत्येक शुक्रवार के दिन तुलसी के पौधे में कच्चा दूध का अर्घ आपको जरूर देना चाहिए। इससे किसी भी तरह की परेशानी का निदान हो जाता है। अगर नौकरी में किसी सीनियर या किसी उच्च अधिकारी की वजह से आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है तो सोमवार के दिन तुलसी के 16 बीज, जो मंजरी में उसके बीज होते हैं, उसे लेकर के सफेद कपड़े में बांध करके घर के किसी कोने में आपको रख देना चाहिए। उस व्यक्ति के साथ आपके संबंधों में सुधार आने लगेगा और वो आपके काम में अड़ंगा डालना, रुकावटें देना, बाधा उत्पन्न करना, विघ्न खड़ा करना, हर तरह से उसकी आदतों में आपको सुधार दिखने लग जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. नमो नारायण।